महा भारतान तर्गत शेकुंतलोपा ख्यान चेतुर्थभाग राजा के पास पहुंचकर शेकुंतला ने कहा राजन यख आपका पुत्र है इसे युवराज के पद पर अभिशिक्त कीजिए यख देवोपम कुमार आपके द्वारा मेरे गर्भ से उत्पन्न हुआ है आपने कन्व के आश्रम पर समागम के समय मेरे साथ जो प्रतिग्या की थी उसका स्मरण कीजिए राजा ने शेकुंतला का यख वचन सुना तो सारी बात याद आ गई फिर भी उन्होंने अनजान बनते हुए कहा तुम किस किस त्री हो में नहीं जानता मुझे लेश मात्र याद नहीं कि तुम्हारे साथ धर्म काम तथा अर्थ को लेकर कभी वईवा की सम्मंद हुआ है इसलिए तुम इच्छान सार चाहे रहो या जावो मेरा इससे कुछ लेना देना नहीं है राजा की यह बात सुनकर शिकुंतला लज्जित हुई और संग्याखीन सी होकर स्तंब के समान निश्चल सी खड़ी रही गई क्रोध और अमर्ष से उसकी आंखों लाल हो गए है वोंट फड़कने लगे उसने राजा से कहा महाराज आप सब कुछ जानते हुए भी ऐसा क्यों कह रहे हैं कि मैं नहीं जानता आप जानते हैं कि मैं उस समय अकेली थी इसलिए हमारे संगम का कोई साक्षी नहीं है किन्तु यह भी सच्छी है कि परमात्मा सब के खरदई में विज्यमान है वह सारे पापपुन्य को जानता है नजाने मैंने पूरो जन्म में कौन सा पाप किया था जो बाल्या वस्था में मेरी माता मेन का मुझे वन में अकेला छोड़ कर चली गई और अब आप मेरा परिच्चाक कर रही है आप नहीं स्विकार करेंगे तो मैं अपने आश्रम को लौड जाओंगी किन्तो आपने इस कुमार का परिच्चाक तो नहीं कीजिए दुशन्त ने उतर दिया अपसरावो में मेन का स्रेष्ट है और रुशियों में विश्वा मित्र तुम उनकी संतान होकर जूटी बाते क्यों कर रही हो तुम्हें ऐसे अश्रध्य बात करने में लज्जा नहीं आती तुम यहां से चली जाओ यह सुनकर शकुनतला अच्चन तपीड थुई उसने कहा आपकी आसकती जूट में है इसलिए आप मेरी बात में विश्वास नहीं करते तो मैं स्वयम ही चली जाती हूँ आप जैसे विक्ति के साथ रहना उचित नहीं है किन्तो यह याद रखिये कि आपके बिना ही मेरा यह पुत्र शेलराज के मुकट से शोभित और चारों समुद्रों से घिरी हुई समूची पृत्वी का पालक बनेगा ऐसा कहकर शकुन्तला वहां से चलने लगी उसी समय आकाशवानी हुई राजन शकुन्तला सत्च कहती है तुम ही इसके गर्भ से आधायक हो इसलिए तुम अपने पुत्र का पालन पोशन करो हमारे कहने से तुम इसका भरन पोशन करोगे इसलिए यह कुमार भरत नाम से विख्यात होगा आका शिवानी सुनकर राजा ने कहा मैं जानता था यह मेरा ही पुत्र है फिर भी उसे केवल शकुंतला के कहने से ग्रहन कर लेते तो सब लोग उस पर संदेख करते हैं और शुद्ध नहीं मानते हैं यह का खर राजा ने पुत्र को खुरदय से लगा लिया और शकुंतला को भी पत्ने के रूप में सम्मान पूर्वक ग्रहन किया और कहा कि हम दोनों के सम्मंध को लोग नहीं जानते थे इसलिए तुम्हारी लोक स्वीकृती के लिए ही मैंने यह सब कुछ किया है तत पस्चा दुशंत ने कुमार का नाम भरत रख कर उसे युवराज के पदपर अभिशक्त कर दिया भरत के नाम से ही इस भूमी का नाम भारत प्रसिद्ध हुआ और उसके पस्चात कवरवंश भरतवंश के नाम से विख्यात हुआ भरत के पस्चात इस कुल में उत्पन होने वाले सम राजा भारत अर्थात भरतवंशी कहलाए। महा भारत अंतर्गत शेकुंदलोपाख्यान समात।